आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बैनर्जी। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI इस वर्ष भी बोर्ड परीक्षाओं से पहले परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम में देश भर के विद्यार्थियों के साथ संवाद करेंगे। वे इस दौरान विद्यार्थियों से तनाव मुक्त रहने के गुर साझा करेंगे। इस शैक्षणिक कार्यक्रम के लिए पंजीकरण का आज आखिरी दिन है। इसके लिए छात्र माई जीओवी की innovate India dot my G O V dot in website पर अपना पंजीकरण करा सकते हैं। इस बार परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम वर्चुअल माध्यम से आयोजित किया जाएगा। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा है कि प्रदेश में स्वास्थ्य सुविधाओं के विस्तार के लिए केंद्र सरकार पूर्ण सहयोग करेगी। भोपाल में आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से मुलाकात के दौरान डॉक्टर हर्षवर्धन ने आश्वस्त किया कि वे मध्यप्रदेश में स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए केंद्र के सहयोग में कोई कमी नहीं रखेंगे। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने इस अवसर पर जबलपुर के कैंसर इंस्टीट्यूट को केंद्र सरकार द्वारा दिए जाने वाले अंशदान को साठ प्रतिशत से बढ़ाकर पचहत्तर प्रतिशत किए जाने, दमोह, सिवनी और छतरपुर में नए मेडिकल कॉलेज शुरू करने के लिए औपचारिक अनुमोदन का आग्रह किया। श्री चौहान ने स्वास्थ्य मंत्री से भोपाल गैस पीड़ितों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएँ उपलब्ध कराने के लिए अतिरिक्त संसाधन उपलब्ध कराने का अनुरोध भी किया। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि प्रदेश के कुछ स्थानों पर बेमौसम बारिश से फसलों को हुए नुकसान का आकलन करने के निर्देश उन्होंने दिए हैं। आकलन के बाद किसानों को राहत राशि प्रदान की जाएगी। उन्होंने कहा कि संकट की घड़ी में राज्य सरकार किसानों के साथ है, उन्हें राहत देने में विलंब नहीं किया जाएगा। शिवपुरी में एनसीसी के पैंतीसवीं बटालियन के केयरटेकर नितिन शर्मा ने कोविड नाइन्टीन गाइडलाइन का पालन करने की आमजन से अपील की है।
कहना चाहूँगा कि प्रधानमंत्री जी ने जो हमें संदेश दिया है कि कोरोना वैक्सीन जरूर हमारे पास उपलब्ध है और यह हमारे लिए बड़े ही सकारात्मक परिणाम है, लेकिन व्यक्तिगत सुरक्षा व सामुदायिक संक्रमण को रोकने के लिए अभी भी हमें कोरोना की गाइडलाइन को फॉलो करना होगा। हाथ धोना, मास्क पहनना और सामाजिक दूरी बनाए रखना, ये हमें अभी भी उतना ही ज़रूरी है जैसा कि पहले था।
प्रधानमंत्री NARENDRAMODI इस महीने की 28 तारीख को आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के लोगों से अपने विचार साझा करेंगे। ये इस मासिक रेडियो कार्यक्रम की पचहत्तरवीं कड़ी होगी। आकाशवाणी और दूरदर्शन के समूचे नेटवर्क पर इसका प्रसारण होगा। प्रधानमंत्री ने इस कार्यक्रम के लिए अपने विचार साझा करने का आग्रह किया है। इसके लिए लोग नमो ऐप या माई जीओवी मंच पे अपने विचार साझा कर सकते हैं। टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य एक एक सात आठ शून्य शून्य पर डायल भी कर सकते हैं।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कल नईदिल्ली में केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर से मुलाकात कर चना, मसूर और सरसों के उपार्जन की सीमा बढ़ाने का अनुरोध किया। उन्होंने कृषि मंत्री को बताया कि प्रदेश में इस वर्ष भी इन फसलों के उत्पादन में काफी बढ़ोतरी की संभावना है। श्री चौहान ने रेल मंत्री पीयूष गोयल से भी मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने खजुराहो को देश के अन्य हिस्सों से जोड़ने वाली ट्रेनों को फिर से शुरू करने के साथ ही राज्य के अन्य हिस्सों में भी ट्रेनों के फेरे पहले की तरह प्रारंभ करने के अनुरोध किए। अब कुछ समाचार संक्षेप में। विधानसभा अध्यक्ष गिरीश गौतम ने आज रीवा में आमजनों से मुलाकात कर उनकी समस्याएं सुनी और उनके निराकरण के निर्देश दिए। प्रदेश में समर्थन मूल्य पर चना, मसूर और सरसों का उपार्जन अब 22 मार्च से शुरू होगा। आगामी निकाय और पंचायत चुनावों को देखते हुए आगरमालवा में दो जिलों और सोलह तहसील स्तरीय मास्टर ट्रेनरों की नियुक्ति की गई है। रीवा जिले को जल अभावग्रस्त क्षेत्र घोषित किया गया है और इंदौर जिले के ग्रामीण अब पेयजल से संबंधित शिकायतें सीधे लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग के कर्मचारियों से मोबाइल पर कर सकेंगे। बुलेटिन में इतना ही। अंत में एक अपील, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।